Hey guys, welcome back another video आज की वीडियो में आपको बताऊँगा कि आप अपने फोटो में एक्वा एंड ओरेंज कलर का अफेक्ट कैसे लेके आ सकते हैं आप स्क्रीन में एक फोटो देख रहे होंगे और इस फोटो में मैंने एक्वा एंड ओरेंज कलर का अफेक्ट यूज किया हुआ है उससे पहले आपको दिखा देता हो फोटो पहले कैसी थी प्रिसेट एड होने से पहले तो फोटो पहले इस तरगी थी और जैसी मैंने इसमें प्रिसेट यूज किया तो आप देख सकते हैं एक किलिक में फोटो एडिट हो गई है और कलर भी बहुत मैचिंग कर रहा है फोटो में अगर आपको सब कुछ जानना है इस प्रिसेट के बारे में तो वीडियो को अंदर तक पूरा देखे तब भी आपको सारे स्टेप समझाएंगे और अभी तक आपने में इस टाफ फे फॉलो नहीं क्या तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया जाके फॉलो कर लिजे अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे है इसी तरह के नए निए फोटो एडिटिंग सीखना चाहते है नमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए सांथ में वीडियो के लाइक भी जरूर कर दीजिए तो चलिए वीडि दिकर हमें किलिक कर लेना है और यहां से हमारी फॉटो के गैलरी ओपन हो जाएगी अब यहां से हमें अपना प्रिसर्टर पर कलिक करना है जो परिषट डाउंडोट करेंगे वह यहां पर आपको देखने के लिए मिल जागा आपकी प्रिसर्ट की उपर Araw लिखा ओ़ आप पर फेस्ट के हमें कापी सै ने पर copy setting का हमें आपर किलिक करना है और उसके बाद उपर TIG की आइकन पर किलिक करना है तो मारे preset की copy setting हो गई है उसके बाद हमें back arrow उपर किलिक करना है और फिर हमें अपने photo पे click करना है अब इस photo में हमें preset add करने के लिए उपर 3. पे क्लिक करना को और नीचे आपको एक option में जागा Paste Setting का जैसे मैं Paste Setting में क्लिक करूँ है तो आप देख सकते हैं Photo में Preset Add हो गया है उसके बाद मैं आपको Second Photo में Preset और Add करके दिखा देता हूं इसमें भी हमें उपर 3. पे क्लिक करना है नीचे आपको paste setting पे click करना है जैसी मैंने paste setting में click किया तो आप देख सकते हैं photo में preset add हो गया तो आप देख सकते हैं photo कितनी awesome लग रही आप भी इस preset को download करके अपने photo में use कर सकते हैं बस आपको ध्यान देना है कि जो भी photo में preset use करेंगे उसका जो background होना चीए एकदम green होना आपको जाने वीडियो के description box में वहाँ पे आपको download preset link पे click करना है जैसे आप click करेंगे तो आप जाएंगे google drive के अंदर वहाँ से इस preset को download कर सकते हैं आप इस photo को save करने के लिए हमें उपर share के button पे click करना है नीचे आपको save to device करेंगे तो आपकी photo app की gallery में save हो जाएगी तो आ अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लिजे क्योंकि इस चैनल पर आपको इसी तरह के नए-ने फोटो एडिन सिखा जाती है और अगर आपने अभी तक इस वीडियो को share नहीं के अपने दोस्तों के साथ तो ज्यादा से ज्यादा share भी कर द झाहे है